हेलो फ्रेंद्स तो मैं वैशनवी एक बर फिर आप सभी का स्वागत करती हूं अपने चैनल पर तो आज किडोस को कुछ समझाना है चोटे-चोटे लिसनर्स जो हमारे हैं उनको असल में एक चोटी सी कहानी है दो सिबलिंग्स थे भाई बेहन थे लाइक एक घर पे दो भाई बेहन थे तो दोनों को जंक फूड बहुत पसंद था ठीक है लेकिन जो बेहन थी उसका नाम था रिया और भाई का नाम था रोहन दोनों को ही जंक फूड बहुत पसंद था पर उसके बावजूर भी रिया जो थी वो अपनी मम्मा की बात मानती थी और जादा जंक फूड नहीं खाती थी बजाए कि रोहन जो था वो यह वस फॉड अफ जंक फूड तो वो जंक फूड ही मांगता था नहीं तो रोता था और कुछ नहीं खाता था तो ऐसे में क्या हुआ चलता रहा चलता रहा मम्मा समझाती रही डारती रही थोड़ी बहुत बिटाई भी करी पर कोई फरक नहीं पड़ा ऐसे ही एक दिन की बात है कि school में रोहन जब class में study कर रहा था तो while studying in the class anything was written on the board and the teacher asked him कुछ बोड पर लिखा टीचर ने प्रेशन कोश्चन लिखा टीचर ने बोड पर और रोहन से बोला रोहन इसका जवाब दीजिए तो रोहन ने उसका जवाब गलत दिया और कोश्चन बोड में क्या लिख नाम क्या है राश्ट्र पिता है ना हमारे उनका नाम क्या है तो अब रोहन ने उसका गलत जवाब दिया अब ऐसे में क्या हुआ टीचर बहुत गुसा हुई कि रोहन पढ़ने में कमजोर होता जारा है दिन पर दिन अब इसका कही ना कहीं इसको bad impression इसका आएगा result पर तो अब ये पढ़ाई धंक से नहीं कर रहा है तो उसकी मम्मा ने स्कूल में ही उसको डाटा कि मैं तुमसे बोलती थी ना कि पढ़ाई पर ध्यान दो तुम नहीं दे रहे हो, देखो क्या हो रहा है तो उससे जब वहाँ पर उसकी मम्मा ने वही कोशन पूछा कि who is the father of the nation तो उसने जवाब दे दिया, महत्मा गांधी अब उसकी मम्मा ने कहा जब तुम्हें आंसर पता था तो तुमने टीचर को जवाब क्यों नहीं दिया तो उसने बोला, रोते हुए कि जो बोर्ड पर लिखा था, मुझे दिखने ही रहा था ऐसे उसने बोला अब क्या हुआ अब उसकी मम्मा को और बुरा लगा कि बिटा जब मैं आपको समझाती थी कि green vegetables खाईए, healthy food खाईए junk food नहीं खाओ, क्योंकि वो healthy नहीं होता है आप weak हो रहे हो, आप कमजोर हो रहे हो तो आप मेरी बात नहीं मानते थे अब देखिए क्या हुआ result कि आपके अंदर कमजोरी आ गई तो at the end क्या हुआ कि रोहन को अपनी गलती रेलाइज होई उसने अपनी मम्मा से, टीचर से sorry बोला, माफी मांगी और उसके बाद उसने अपनी habits को सुधारा, junk food को avoid करा और healthy food को in करा, और ऐसे ही करके वो भी वापस से अपना intelligent बन गया, अपनी बहन की तरह तो इस story को समझाने का मेरा main motto यही था कि आजकल जो बच्चे है ना वो, they are fond of junk food लाइक देखो मैं यह नहीं बोलूँगी, मैं भी खाती हूँ पर इना limit, मैं खाती हूँ birth limit में, तो बच्चों का क्या है, वो जिद करते हैं, तो parents कहते हैं सुनता नहीं है, तो सुनता नहीं है, तो उसे सुनाओ वो आपको सुनना चाहिए, आप उसको नहीं क्योंकि इस तरीके से तो आप उसकी आज की जिद पूरी कर रहे हैं, लेकिन उसका भविश्य तो खराब हो रहा है, कितनी बिमारियां फैल रही हैं, जब वो अंदर से उसका immune system weak रहेगा, कमजोर रहेगा, तो आगे वो survive कैसे करेगा, आप तो जिन्दगी पर उसके पीछे नहीं रहने वाले हैं, कभी ना कभी तो अपने लिए खुद कड़ा होगा या खड़ी होगी तब क्या होगा उसका, तो प्लीज पेरेंट्स, बच्चों को अपने according चलाईए, ना कि बच्चों के according आप चलाईए, जरा से चीक आई, छुटी कर दी, डॉक्टर के पास लेकर गए, तुरंथ क्यों हो रहा है यह क्योंकि डायेट हेल्दी नहीं है, डायेट प्रॉपर नहीं है प्लीज इन चीजों पर ध्यान दीजिए, अपने बच्चों को एक हेल्दी लाइफस्टाइल, हेल्दी लिविंग्स दीजिए और उनका ध्यान रखिए थेंक्यू सो मच